हेलो एवरीवन, सभी को मेरा प्रणाम। आप सभी कैसे हैं? उम्मीद है ठीक होंगे। आज का वीडियो का टाइटल आपने पढ़ लिया है, पैसा आपका, प्रॉपर्टी पत्नी के नाम, वाइफ से प्रॉपर्टी कैसे लेनी है, आपने पढ़ लिया हुआ है। ठीक है, आज के वीडियो में हम लोग यही समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, डिस्प्यूट जब भी matrimonial विवाद आपका आपकी पत्नी के बीच में हो जाएगा, 498A, 125 सीआरपीसी, डीवी, न जाने क्या क्या मुकदमे आपकी पत्नी आपके ऊपर लिखा के गई हुई है, लेकिन जो है विवाद मुकदमा स्टार्ट होने से पहले आपने उनके ऊपर बहुत सारी प्रॉपर्टी खरीद रखी है, उनके नाम पर बहुत सारी जमीन जायदाद खरीद रखी है और पैसा सारा का सारा आपने लगाया हुआ है, लेकिन ओनरशिप आपकी वाइफ के नाम पे है। तो उस प्रॉपर्टी का स्टेटस क्या होगा जो कि हस्बैंड ने अपनी वाइफ के नाम पर खरीदी हुई है? आज के वीडियो में हम लोग यही डिस्कशन करेंगे कि जब हस्बैंड ने वाइफ के नाम पर प्रॉपर्टी परचेस करी हुई है, लेकिन जब matrimonial लिटिगेशन यानी कि पारिवारिक विवाद जो है स्टार्ट हो गया, मुकदमेबाजी हस्बैंड वाइफ के बीच में स्टार्ट हो जाती है, तो उस प्रॉपर्टी का जो है क्या होगा जो हस्बैंड ने अपनी वाइफ के नाम पर खरीदी हुई है। बहुत बार हम लोग देखते हैं कि हस्बैंड जनरली अपनी वाइफ के नाम पर प्रॉपर्टी खरीदते हैं। वाइफ के नाम पर प्रॉपर्टी खरीदने के सिर्फ दो रीजन होते हैं। पहला रीजन ये होता है कि लव एंड अफेक्शन अपनी वाइफ से उनको बहुत ज्यादा होता है, या दूसरा उन्हें स्टैम्प ड्यूटी बचानी होती है। हम सब जानते हैं कि महिला के नाम पर अगर आप प्रॉपर्टी परचेस करते हैं तो उसमें आपको स्टैम्प ड्यूटी कम देनी पड़ती है, इसलिए जनरली लोग अपना वाइफ के नाम पर प्रॉपर्टी खरीदते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि हस्बैंड वाइफ एक धुरे के दो पहलू हैं और अपनी वाइफ कहाँ जाने वाली है, इसलिए जो है उनके नाम पर प्रॉपर्टी लोग परचेस कर देते हैं। मेरा कहने का मतलब यहाँ पर कतई नहीं है कि अपनी वाइफ के नाम पर, अपने स्पाउस के नाम पर प्रॉपर्टी ना लें, बिल्कुल लें, लव अफेक्शन केयर मेंटेन रखें, matrimonial विवादों तक नहीं पहुंचने दें अपनी लाइफ को। वीडियो पूरा स्टार्ट करूं उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं, अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं, किसी मुद्दे पर मेरा ओपिनियन चाहते हैं, मेरी लीगल एडवाइस चाहते हैं, तो आप अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराइए। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिना अपॉइंटमेंट डायरेक्ट कॉल कतई ना करें, उसका कोई उत्तर मिलने वाला नहीं, इसलिए अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराइए, उसके बाद ही मेरी आपकी बात हो पाएगी। नंबर व्हाट्सएप का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल गया है। अब आपको वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, एकदम मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं कि अगर हस्बैंड ने अपने पैसे से अपनी वाइफ के नाम पर कोई प्रॉपर्टी खरीदती है, हस्बैंड कोई भी प्रॉपर्टी अपनी वाइफ के नाम पर अपने पैसे से खरीदता है, तो वो बेनामी ट्रांजेक्शन में कतई नहीं फॉल करेगी। पहली चीज मैं आपको एकदम बता दूं, बेनामी ट्रांजेक्शन का मतलब यहां पर यह हो गया है, बेनामी संपत्ति का मतलब यह हो गया कि पेमेंट कोई और करता है, ओनर कोई और होता है, लेकिन जो बेनामी प्रॉपर्टी होगी वो किसी और की कैटेगरी में होगी। वो हस्बैंड वाइफ की जो कैटेगरी है उसको बेनामी प्रॉपर्टी के एक्सेप्शन में डाला गया, यानी कि अगर हस्बैंड अपनी वाइफ के नाम पर कोई प्रॉपर्टी खरीदता है तो उसको बेनामी प्रॉपर्टी के एक्सेप्शन में रखा गया, या वाइफ अपने हस्बैंड के नाम पर कोई प्रॉपर्टी खरीदती है जो जनरली बहुत कम देखने को मिलता है, वो बेनामी ट्रांजैक्शन नहीं होगा। अब हस्बैंड को क्या करना होगा, जब पति पत्नी के झगड़े स्टार्ट हो जाते हैं और बात लिटिगेशन तक आ जाती है प्रॉपर्टी खरीदने के नाम बाद वाइफ के। अब देखिए ये नेचुरल है कि वाइफ जो होंगी वो उस प्रॉपर्टी पर क्लेम करेंगी, जाहिर सी बात है वो कहेंगी इसको मैंने अपने पैसे से खरीद रखा हुआ है, इसको मैंने खुद से बनाया, और ये उस पर ओनरशिप क्लेम करेंगी और पोजीशन में भी अपने उस प्रॉपर्टी को रखेंगी और छोड़ेंगे नहीं। ठीक है, अब हस्बैंड से कहेंगे कि इसमें तुम्हारा कोई भी उसमें पैसा लगा नहीं हुआ है। अब वाइफ ऐसा क्लेम करे तो हस्बैंड को क्या करना चाहिए? यहाँ पर हस्बैंड के पास जो रास्ते हैं मैं आपको बताता हूं। हस्बैंड को इसमें क्या करना चाहिए, सिविल सूट दाखिल करना चाहिए। सिविल सूट किस चीज का? पहला सिविल सूट आप करेंगे सूट फॉर डिक्लेरेशन का। सूट फॉर डिक्लेरेशन में ये आप बताएंगे कोर्ट को कि मैं ही इस प्रॉपर्टी को मैंने परचेस किया है, इनके नाम पे किया है, मैंने अपना सारा का सारा पैसा इनको जो है प्रॉपर्टी खरीदने में लगा दिया है। यानी कि आप कोर्ट में यह प्रूफ करिए कि आपने अपनी पीएफ निकाला है, एफडी तुड़वाई है, शेयर्स बेचे हैं, म्यूचुअल फंड बेचे हैं, किसी जगह की प्रॉपर्टी हटाई है या लोन लिया है या ईएमआई भर रहे हैं, और उसके सारे एविडेंस कोर्ट में लगाइए और ओनरशिप कोर्ट से कहिए कि इस प्रॉपर्टी का रियल ओनर मैं हूं, ईएमआई मैं भर रहा हूं, इस पर मुझे ओनरशिप चाहिए, इसकी ओनरशिप मुझे डिक्लेयर करिए क्योंकि सारा का सारा पैसा इसमें मेरा लगा हुआ है। दूसरा तरीका आपको क्या करना है, इसी दौरान डिक्लेरेशन के दौरान आपको एक और सूट डालना है, सूट फॉर परमानेंट इंजेक्शन, यानी स्टे ऑर्डर ले लेना है कि जब तक आपका केस चल रहा है इस प्रॉपर्टी को लेकर तब तक आपकी वाइफ इस प्रॉपर्टी को बेच ना सके, स्टे ऑर्डर लग जाए, नहीं तो वो प्रॉपर्टी डिस्पोज ऑफ करके चलती बनेगी। ठीक है, अब अगर हस्बैंड प्रूफ कर देगा कि सारे के सारे प्रॉपर्टी में उसने पैसे लगा रखे हैं तो 110% ओनरशिप वाइफ की हो जाएगी। एक ऐसा ही केस था, Delhi High Court में चलता है, उस केस का टाइटल भी मैं आपको बता दे रहा हूं। देखिए मेरे सामने वो केस रखा हुआ है, मनोज अरोरा वर्सेस ममता अरोरा का केस था जो Delhi High Court में चलता है। यही मैटर होता है कि उसमें हस्बैंड जो होता है वाइफ के नाम पर दो प्रॉपर्टी खरीदता है जब तक सब कुछ सही रहता है, और उसके बाद वाइफ जो है कल्टी मार लेती है, उनके ऊपर मुकदमे वगैरह लिखा देती है। वहां पर क्या होता है कि हस्बैंड जो है कोर्ट में जाता है और उसके बाद वहां पर वो क्या करता है, सूट फॉर डिक्लेरेशन में जाता है और कोर्ट को बताता है कि मैंने अपना पीएफ एफडी शेयर प्रॉपर्टी बेच के प्रॉपर्टी जो है इनके लिए खरीदी थी, इस प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए पैसा दिया था। और वाइफ इसी दौरान क्या करती है, ऑर्डर सेवन रूल इलेवन की एप्लीकेशन लगा देती है। ये ऑर्डर सेवन रूल इलेवन की एप्लीकेशन क्या होती है कि ये सूट मेंटेनेबल ही नहीं है। सीपीसी में एक प्रोविजन है जो ज्ञानवापी मस्जिद वाला मैटर उठा था, उसमें भी अपोजिट पार्टी ने ऑर्डर सेवन रूल इलेवन की एप्लीकेशन लगाई थी, सात ग्यारह की एप्लीकेशन लगाई थी कि ये सूट मेंटेनेबल ही नहीं है।
इसी तरीके से वाइफ भी ये जाती है कि सूट मेंटेनेबल ही नहीं है क्योंकि ये बेनामी संपत्ति में फॉल करता है, और वाइफ की ये बात जो है वहां नीचे कोर्ट में मान ली जाती है और हस्बैंड के अगेंस्ट डिसीजन पास हो जाता है। और हस्बैंड इस चीज पर जाता है कि मेरा केस मेंटेनेबल कैसे नहीं है, ऑनरेबल High Court अप्रोच करता है। ऑनरेबल High Court जब जाता है तो कोर्ट High Court क्या कहती है कि हस्बैंड वाइफ के बीच में जो ट्रांजैक्शन होगा प्रॉपर्टी का या किसी भी चीज का, वो बेनामी संपत्ति के कैटेगरी में फॉल नहीं करेगा और ये एक्सेप्शन है, और उस कोर्ट को ऐसा आदेश देना ही नहीं चाहिए था और इम्पंज ऑर्डर था, उसको कंप्लीटली सेट असाइड कर दिया कोर्ट ने और हस्बैंड के फेवर में डिसीजन दे दिया, प्रॉपर्टी की ओनरशिप हस्बैंड के हाथ में चली आई। इस तरीके से अगर आपकी कोई प्रॉपर्टी फंसी हुई है, आपकी वाइफ ने आपकी प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लिया है जो आपने खरीदी है, और वो सोच रही कि आपकी प्रॉपर्टी को कंप्लीटली वो एकदम ग्रैब आउट कर लें और आप परेशान रहें, तो आपके पास चारा है, सिविल सूट दाखिल करिए, सूट फॉर डिक्लेरेशन डालिए और सूट फॉर परमानेंट इंजंक्शन डाल के अपनी प्रॉपर्टी को आप वापस पा सकते हैं, जब आपके पास अप्रोप्रिएट एविडेंसेस हैं कि आप ही ने उस प्रॉपर्टी को खरीदने में सारे के सारे पैसे लगा रखे हुए हैं। आई होप ये वीडियो ने आपकी डेफिनेटली कुछ ना कुछ नॉलेज अगर बढ़ाई है तो नॉलेज अगर बढ़ाई है तो प्लीज एक थम्स अप बनता ही है, और शेयर करना मत भूलना, सब्सक्रिप्शन मत भूलना। बहुत लोग कहते हैं कि आप क्यों कहते हो सब्सक्राइब करने के लिए, शेयर करने के लिए। आप लोग मेरे परिवार हैं इसलिए मैं आप लोगों से कहता हूं, ठीक है। ट्रोलर्स डेफिनेटली ये चीज कहते हैं और you people are my family. मैं आपके लिए कंटेंट लाता हूं, इतना छोटा चैनल को आपने इतना बड़ा बनाया, वो आपकी वजह से ही मेरा अस्तित्व है, मेरा जीवन है। इसलिए आगे भी अपना सपोर्ट बनाए रखें। और एक चीज और है, अगर अभी आप अभी तक आपने मुझे Facebook, Instagram, Twitter पर फॉलो नहीं किया तो प्लीज वहां फॉलो करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी बात करनी हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप प्लीज अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराएं, वहां पर आएं, आपकी प्रॉब्लम को हम सॉल्व आउट करने की कोशिश करेंगे। जय हिंद।